Hello friends, welcome to the channel learn with Kanchan. So friends, हम लोग आज बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन करने वाले हैं कि कैसे हम लोग नोट्स बना सकते हैं। ठीक है, तो हम लोगों को आज यही पढ़नी है कि हम लोग आज इसी बात में डिस्कस करेंगे कि कैसे हम लोग आज नोट्स बना सकते हैं, बहुत ही ईजिली वे में, बहुत ही neat and clean proper notes बना सकते हैं। ठीक है, तो हम लोग कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ते हैं तो नोट्स बनाते समय, तो हम उस स्टेप को पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले आप N C E R T book prefer करेंगे। ठीक है, N C E R T book से आप अपनी नोट्स बनाएंगे। ठीक है, अगर आप क्लास टेन, नाइन या फिर इलेवन या ट्वेल्व के स्टूडेंट्स हैं तो आप N C E R T book must prefer करिएगा। ठीक है, N C E R T book बहुत बेस्ट होती है, उससे आप प्रॉपर नोट्स बनाइएगा। ठीक है, अब सेकंड थिंग क्या, do not making notes if you are reading chapter first time. मतलब कि अगर आप चैप्टर को फर्स्ट पहली बार ही रीड कर रहे हैं और पहली बार रीड करते समय ही आप नोट्स बना रहे हैं तो वो आप नोट्स मत बनाइएगा, क्योंकि उस समय आप उस चैप्टर को समझे नहीं हैं, उस चैप्टर में क्या है आप वो पढ़े नहीं हैं, आप सिर्फ रीड कर रहे हैं और लिखे जा रहे हैं। इससे आपकी नोट्स बहुत लेंदी बन सकती है। तो इसीलिए अगर आप फर्स्ट टाइम चैप्टर को रीड कर रहे हैं तो उस समय आप नोट्स मत बनाइएगा। अब तीसरी बात क्या है, firstly study chapter from your teachers और फ्रॉम योर यूट्यूब। मतलब कि पहले आप अपने चैप्टर को अपने टीचर से या फिर यूट्यूब चैनल में बहुत से टीचर्स होते हैं उनसे आप स्टडी करके तब आप नोट्स बनाइएगा। ठीक है, जिससे कि आपको हर चीज़ की स्टडी, हम हर चीज़ को पता हो जाएगा कि क्या चीज़ कैसे होता है। ठीक है, कौन सी लाइन बेस्ट है लिखने को, कौन, कौन सी डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है, कौन सी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, जिससे कि आप नोट्स में बहुत ही अच्छे से बना सकते हैं। ठीक है, अब फोर्थ चीज़ क्या है कि आप कौन सी थिंग यूज़ करें नोट्स बनाने के लिए, मतलब रजिस्टर यूज़ करें कि कॉपी यूज़ करें। ठीक है, लाइनिंग वाले रजिस्टर यूज़ करें कि प्लेन रजिस्टर यूज़ करें। तो फ्रेंड्स मेरे हिसाब से तो आप प्लेन रजिस्टर यूज़ करिए, क्योंकि प्लेन रजिस्टर बेस्ट होती है, क्योंकि उसमें आप फ्लो चार्ट वगैरह, डायग्राम वगैरह बहुत ही अच्छे से अपने वे में कर सकते हैं। ठीक है, और आप मतलब कि रजिस्टर भी यूज़ कर सकते हैं और कॉपी भी यूज़ कर सकते हैं। मतलब कोई इंपॉर्टेंट नहीं है कि कोई ज़रूरी नहीं है कि आप रजिस्टर ही यूज़ करिए। ठीक है, तो ये हो गया। अब आप कौन से पेन यूज़ करेंगे, तो using black and blue ball pen. मतलब कि आप जब नोट्स बना रहे होंगे तो आप बॉल पेन का यूज़ करिएगा, black and blue ball pen का ही यूज़ करिएगा, क्योंकि अगर आप जेल पेन से बनाएंगे ना तो आपकी जो नोट्स होगी अगर उसमें पानी गिर जाएगा या फिर दूध गिर जाएगा तो वो आपकी नोट्स जो होगी वो ख़राब हो जाएगी। लेकिन अगर आप डॉट पेन से बनाएंगे, बॉल पेन से बनाएंगे तो आपकी नोट्स वेस्ट नहीं होगी। ठीक है, तो मेरे हिसाब से आपको black and blue ball pen की ही यूज़ करनी चाहिए। ठीक है, अब उसके बाद सिक्स पॉइंट क्या है, using highlighter it's your choice. मतलब कि अगर आपको हाईलाइटर पसंद है अपने नोट्स में, अगर अपने लाइन को इम्पोर्टेंट, जो इम्पोर्टेंट लाइन्स हैं उसको हाईलाइट करना आपको बहुत पसंद है हाईलाइटर से, तो आप हाईलाइट को प्रीफर कर सकते हैं। लेकिन आप अगर आपके पास अगर हाईलाइटर नहीं है, हाईलाइटर नहीं है तो आप उसको छोड़ सकते हैं, ठीक है। कोई भी ये ऑप्शनल है, आप उसको उस इम्पोर्टेंट पॉइंट को पेंसिल से या फिर पेन से अंडरलाइन कर सकते हैं। मैं भी ऐसे ही करती हूँ, लेकिन मैं हाइलाइटर भी यूज़ करती हूँ कभी कभार। लेकिन अगर आपको अगर हाइलाइटर नहीं पसंद है या फिर आपके पास नहीं है तो आप पेंसिल या फिर पेन से हाईलाइट कर सकते हैं, या फिर स्केच पेन से भी हाईलाइट कर सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद सेवन पॉइंट क्या है, if you are making notes try to make a notes in an easy language. अगर आप नोट्स बना रहे हैं, ठीक है, तो आप कोशिश करिए कि नोट्स को बहुत ही ईजी से ईजी लैंग्वेज में बना सके, ठीक है। और यूज़ करिए कि आप हिंदी लैंग्वेज भी उसमें यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं और अगर आपको इंग्लिश में उसको याद नहीं हो पा रहा है तो आप हिंदी में भी लिख दीजिए, ठीक है, जिससे कि आपको आपको नोट्स होगा वो इंटरेक्टिव वे में रहेगा। अगर हिंदी में लिखेंगे तो आपको कुछ ज़्यादा ही जल्दी से लर्न हो जाएगा, ठीक है। तो आप ये यूज़ करिए कि आप नोट जो हो कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है तो उसको हिंदी में लिख दीजिए, ठीक है। और आप नोट जो है वो बहुत ही ईजी लैंग्वेज में बनाइएगा, बहुत ज़्यादा हार्ड लैंग्वेज ना यूज़ करें, जिससे कि आपको अगर याद करना भी हुआ तो आप याद नहीं कर पाएंगे अगर हार्ड लैंग्वेज यूज़ करेंगे। इसलिए आप ईजी लैंग्वेज यूज़ करिएगा, जिससे कि आपकी जो नोट्स है वो आप बार बार याद कर सकें, मतलब रिवाइज़ कर सकें। जैसे कि आप नोट्स बनाते हैं तो उसको बहुत ज़्यादा बार रिवाइज़ करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे से प्रॉपरली आपका नोट्स बहुत ही नीट एंड क्लीन रहेगा, जिससे कि आपकी आपको बहुत ही फास्ट वे में याद हो सकता है, ठीक है। तो मतलब कि अगर नोट्स बनाएंगे तो बहुत ही ईजी लैंग्वेज बनाएंगे, डिफ़िकल्ट लैंग्वेज आप नहीं यूज़ करेंगे, ठीक है। अब उसके बाद एट क्या है, try to you try to you use flow chart, ठीक है। तो मतलब कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम फ्लो चार्ट का इस्तेमाल करें। जैसे कुछ डायग्राम्स वगैरह होते हैं, जैसे केमिस्ट्री में चैप्टर फर्स्ट है क्लास इलेवन का मैटर, ठीक है, तो उसमें हमारे फ्लो चार्ट दिए कि मैटर कितने कितने टाइप्स के होते हैं, ठीक है। तो मैटर टू टाइप्स के होते हैं, ठीक है। तो मतलब ऐसे ढेर सारे मतलब कि दी गई होती है ना। चैप्टर चैप्टर हमारे थ्री है हमारा क्लास टेन का, का कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, ठीक है। तो उसमें दिया गया है ना कि एलोट्रॉप्स ऑफ कार्बन, तो कार्बन के कितने एलोट्रॉप्स होते हैं, ठीक है, तो टू एलोट्रॉप्स थ्री एलोट्रॉप्स होते हैं, ठीक है। Diamond, graphite and Buckminster fullerenes, ठीक है। और हमारे अगर चैप्टर फोर की बात करें, चैप्टर फाइव की बात करें, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन क्लास टेन की, तो उसमें भी हमें Dobereiner triads and Newland octaves, Mendeleev's और हेनरी मोज़ले वगैरह दिए गए हैं, तो उनको हम लोग फ्लो चार्ट्स के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं। अब उसके बाद नाइन पॉइंट क्या होता है, also try to highlight the important dates for डेफिनेशन, ठीक है। तो हम लोग को क्या यूज़ कर सकते हैं कि हम लोग को हमेशा इंपॉर्टेंट डेट्स को हमेशा हाईलाइट करना चाहिए पेंसिल से या फिर पेन से या फिर हाईलाइटर से। इंपॉर्टेंट डेट्स, फार्मूलाज या फिर डेफिनेशन को हम हाईलाइट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको अगर कोई भी चीज़ इंपॉर्टेंट होगी तो आप फटाक से उसको, उसके आपकी नज़र तुरंत पड़ जाएगी, ठीक है। अब टेन, टेन पॉइंट क्या है, sticky notes are compulsory it's your मतलब कि स्टिकी नोट्स ये बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं होते हैं, मतलब कि अगर आपके पास स्टिकी नोट्स हैं तो is best, it is best. अगर आपके पास नहीं है तो ये कंपल्सरी नहीं है, आप किसी भी नोट्स बुक के, नोटबुक के साइड में वो इंपॉर्टेंट चीज़ लिख दीजिए और एक ब्रैकेट में बंद करके बंद कर दीजिए और उसमें लिख दीजिए कि ये इंपॉर्टेंट है, आप उसको रीड करना है, ठीक है। तो ये आप ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं आपको एक नोट्स की रिटर्न, अगर मैं कैसे नोट्स बनाती हूँ, अगर उसकी मैं एग्जांपल दिखाऊँ तो मैं देखिए इस तरीके से नोट्स आप बना सकते हैं। देखिए मैंने ये इट इज़ मतलब कि फ्लो चार्ट्स वगैरह बनाया गया है, तो ऐसे ही आप अपने हेडिंग को हाईलाइट कर सकते हैं, जैसे कि ये हाईलाइट किया गया है, ठीक है। और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट को रेड पेन से, ब्लू पेन से, ब्लैक पेन से आप ऐसे ही लिख सकते हैं। So friends, thanks for watching this video.